नमस्कार, City Post live में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रियंका पटेल और अब बढ़ते हैं अब तक की बड़ी खबरों की ओर। पटना राज्य के सबसे बड़े अस्पताल पीएमसीएच में एक शव को ले जाने के लिए एंबुलेंस नहीं मिलने के मामले में स्वास्थ्य मंत्री ने कड़ा एक्शन लिया है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से एक एडवाइजरी जारी किया गया है। इसके मुताबिक मरीज की मौत होने पर गंतव्य स्थान तक पहुंचाने की जिम्मेवारी इलाज करने वाले डॉक्टर की होगी। गौरतलब है कि हाल ही में पीएमसीएच में एक बुजुर्ग महिला की मौत हो गई थी। इसके बाद मृतक के परिजनों ने शव को ले जाने के लिए वाहन की मांग की थी, लेकिन अस्पताल प्रशासन ने किसी भी रूप में मदद नहीं की। निजी एंबुलेंस ड्राइवरों ने शव को ले जाने के लिए चार हजार रुपए मांगे। मजबूर होकर परिजनों ने अर्थी खरीदी। दो महिला और पुरुषों ने शव को कंधे पर उठाया और शमशान घाट लेकर गए। मोतिहारी भारत-नेपाल सीमा पर स्थित रक्सौल बॉर्डर से दो नाइजीरिया नागरिक को गिरफ्तार किया गया है। दोनों को इमिग्रेशन विभाग के अधिकारियों ने अवैध रूप से भारत में प्रवेश करते समय पकड़ लिया। फिलहाल सुरक्षा एजेंसियां उनसे पूछताछ कर रही है। सूत्रों के अनुसार गिरफ्तार नाइजीरियन नागरिकों के पास से दो साइबर हैक करने वाली बुक, पेन ड्राइव और कई संदिग्ध दस्तावेज बरामद किए गए हैं। उनके पेन ड्राइव से ज्यादा मात्रा में पैसा ट्रांजैक्शन के डिटेल मिला है। वहीं इमिग्रेशन अधिकारी पकड़े गए नाइजीरियन नागरिकों के संबंध में कुछ भी बताने से कतरा रहे हैं। बिहार के जहानाबाद के पारस बीघा थाना क्षेत्र के घोसी गांव से ऑनर किलिंग का सनसनीखेज मामला सामने आया है। युवती के घर पर लड़के और लड़की दोनों के शव पंखे से लटके पाए गए हैं। खबर है कि युवक अपनी प्रेमिका से मिलने उसके घर आया था। इस दौरान दोनों की हत्या कर दी गई और शव को पंखे से लटका दिया गया। स्थानीय लोगों ने बताया कि घोसी के रहने वाले प्रकाश कुमार का गांव के ही एक नाबालिग युवती से प्रेम संबंध था। कयास लगाया जा रहा है कि दोनों की हत्या कर उन्हें पंखे से लटका दिया गया था। मृतक युवक के शरीर पर कई जख्म के और पिटाई के निशान भी पाए गए हैं। फिलहाल मामले की जांच चल रही है। बेगूसराय जिले के बखरी थाना क्षेत्र के मछुआ डाला रेलवे ट्रैक के किनारे एक अज्ञात युवक की छत बिछत लाश मिलने से पूरे क्षेत्र में सनसनी फैल गई। अपराधियों ने मानवता की सारी हदें पार करते हुए युवक की आंख फोड़ डाली और गुप्तांग भी काट डाले। स्थानीय लोगों ने शव को देखते ही आनन फानन में इसकी सूचना पुलिस को दी। सूचना मिलने के बाद बखरी थाने की पुलिस मौके पर पहुंची और जांच कर रही है। खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए आप लॉग इन कीजिए City Post live dot com पर।